नमस्कार दोस्तों, smartDIYer में आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इस machine के बारे में। दोस्तों ये है golden bullet का मिनि चैनसॉ जो कि चार इंच का है। और इस machine को जो है दोस्तों आप आपके छोटे मोटे पेड़ पौधे वगैरह काटने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो machine है दोस्तों बहुत ही लाइट वेट है, यानी कि डेढ़ के जी के अंदर पूरा machine आ जाता है और ये बहुत ही कम आवाज़ करता है। अगर आप पेट्रोल चेनसॉ के कंपैरिजन में बात करते हैं तो पेट्रोल चेनसॉ जो है वो बहुत भारी भी होते हैं और बहुत आवाज़ करते हैं, दूसरों को तकलीफ होता है। ये बहुत ही साइलेंट machine है। तो दोस्तों machine जो है कुछ इस प्रकार के Box में आपको आ जाता है। तो machine के ऊपर जो है पहले ही ब्लेड लगाया हुआ होता है, तो आपको लगाने की इसमें आवश्यकता नहीं होती है। तो machine के साथ आपको डबल Battery मिल जाती है। ये जो आप Battery देख रहे हैं दोस्तों ये डेढ़ एम्पियर की है, बीस वोल्ट की है। तो इस प्रकार की आपको और एक Battery मिल जाती है। टोटली दो Battery आपको मिल जाते हैं और इसका एक आपको Charger भी मिल जाता है। Charger में जो है यहाँ पे एक लाइट है, अगर ये रेड कलर का है तो उसका मतलब ये है कि ये Battery चार्जिंग पे होता है, और अगर ग्रीन होता है तो इसका मतलब है कि Battery फुल है। तो Battery को लगाने के लिए Charger जो है यहाँ पे स्लॉट दिया है, आप यहाँ पे इसको लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो है एक Spanner दिया हुआ है जो कि इस वाले नट को आपको हटाने के लिए होता है। ये जो नट होता है ये आपका जो गाइड होता है उसको टाइट करने के लिए होता है। और ये एक छोटा सा Screwdriver दिया है जिसकी मदद से जो है आप यहाँ पे इसका चेन का एडजस्टमेंट वगैरह आप कर सकते हैं। तो दोस्तों बड़े machine की तरह आपको यहाँ पे ऑयल टैंक नहीं मिलता है, तो आपको यहाँ पे मैनुअली ऑयल लगाना होता है। तो ऑयल जो है उन्होंने यहाँ पे दिया है, अगर ये ख़त्म होता है तो आप इसके बदले डब्ल्यू डी फोर्टी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों machine के साथ इसका एक Manual भी आपको मिल जाता है। और दोस्तों Golden Bullet के ज़्यादातर मशीन्स में जो है आपको एक गिफ्ट कार्ड मिलता है जहां पे एक scratch code होता है। अगर आप इसको स्क्रैच करके WhatsApp करेंगे तो आपको इस प्रकार के गिफ्ट वगैरह मिलने का चांसेस होता है। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता दूं, ये जो Charger है इस Battery को फुल चार्ज करने के लिए कम से कम तीन घंटा लेता है। दोस्तों Box जो है एकदम बढ़िया क्वालिटी का है। और दोस्तों machine को जो है थोड़ा सा करीब से जान लेते हैं। दोस्तों ये इसका फ्लेक्सिबल गार्ड है। पहले का जो गार्ड होता था वो यहाँ पे फिक्स्ड हुआ करता था और उसके वजह से उसका जो machine का साइज़ है वो भी बढ़ता था। ये अभी अपने आप ओपन हो जाता है, अपने आप क्लोज हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, इस machine का डिटेल्स इन्होंने दिया है, मॉडल नंबर दिया है, सी एम सी फोर ये मॉडल नंबर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चार इंच का machine है, मतलब इसका जो गाइड का जो लेंथ होता है ये 100mm होता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बीस वोल्ट का इसका रेटिंग है। अगर कोई दूसरा मैन्युफैक्चरर आपको इक्कीस वोल्ट या बाईस वोल्ट बताता है तो सभी एक ही है, क्योंकि इसके अंदर के जो Battery है इसके अंदर जो है पांच बैटरियां लगी हुई होती है एटीन सिक्स फिफ्टी के। दोस्तों यहाँ पे जो है ट्रिगर स्विच के लिए एक गार्ड दिया है। मैंने कुछ ऐसे मैन्युफैक्चरर देखे हैं जहाँ पे सिर्फ ट्रिगर स्विच होता है, गार्ड नहीं होता है। गार्ड आपको बहुत आवश्यक होता है क्योंकि बटन जो है अपने आप चल जाता है, क्योंकि ये चेनसॉ है, मतलब आप जानते हैं इसके जो ब्लेड्स होते हैं वो शार्प होते हैं।
यहाँ पे जो है एक लॉक दिया हुआ है, अगर आप इसको एंगेज करेंगे तो ये बटन काम नहीं करेगा। अगर आप इसको पीछे दबाएंगे इस साइड से तब ये जो बटन ये एंगेज होता है। दोस्तों ये जो machine है आप देख रहे हैं ये बहुत ही सिंपल कंस्ट्रक्शन वाला machine है, मतलब इसके अंदर बहुत ज़्यादा सर्किट वगैरह नहीं है। इसके अंदर सर्किट होता है ताकि ये जो Battery है ये ओवर चार्ज ना हो, क्योंकि आप जानते हैं लिथियम आयन के Battery जो है वो हमेशा ओवर चार्ज नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है सिर्फ टू पिन का कंस्ट्रक्शन है। यहाँ पे बाकी machine की तरह आपको बहुत ज़्यादा पिन्स नहीं मिलते हैं, सिंपल सा ये machine है। तो Battery लगाने का जो प्रोसेस है आप जान सकते हैं दोस्तों। इस प्रकार से हम इसको Battery को लगाएंगे। बहुत ही फिट बैठना चाहिए, आप समझ सकते हैं एक आवाज़ आता है। तो ये यहाँ पे इसका बटन है, आप बटन को दबा के जो है इस Battery को पीछे खींच सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो है मैं यहाँ पे एक इसका लॉक जो है एंगेज करने वाला हूँ, क्योंकि मैं अभी इसका गार्ड जो है इसको खोल के आपको दिखाने वाला हूँ। तो इस Spanner के मदद से जो है हम इसको लूज करने वाले हैं इस नट को। तो ये इसका कवर होता है, कवर को हम हटाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका स्प्रॉकेट है। दोस्तों ये इसका चेन है। यहाँ पे जो है आपको टोटली 28 लिंक दिए हैं क्वार्टर इंच के पिच में। और दोस्तों आपको एक चीज़ मैं पहले ही बता दूं, स्टिल कंपनी का एक और एक मॉडल आता है जिसका नाम है GTA26, वो भी इसी प्रकार का Battery वाला machine है। उसका जो चेन होता है और इसका जो चेन होता है वो सेम ही है। गार्ड में जो है आगे आपको बेरिंग नहीं मिलता है जो कि आपको बड़ी machine के साथ आता है, क्योंकि ये machine जो है बिल्कुल छोटा है, आपको यहाँ पे बेरिंग की आवश्यकता नहीं होती है। आप बेरिंग नहीं है तो आप जानते हैं कि आपको कंपलसरी जो है यहाँ पे ऑयलिंग करना होता है। तो दोस्तों ये जो है ये इसका चेन का एडजस्टर होता है। आपको अगर चेन को टाइट करना है, लूज़ करना है तो आप यहाँ से इसको कर सकते हैं। इसको मैंने अभी अनलॉक किया है machine को, यहाँ पे आप देख सकते हैं machine जो है इस प्रकार से काम करता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चेन का डायरेक्शन जो है मेंशन किया है, बिल्कुल हमारे जो बड़े machine की तरह ही इसका भी चेन काम करता है। मतलब चेन जो है इस प्रकार से घूमता है। इसके अंदर जो है इसका मोटर है, मुझे ये लगता है दोस्तों ये आर एस ट्रिपल फाइव वाला मोटर है, R S seven seven five वाला मोटर नहीं है ये। R S seven seven five वाला जो मोटर है वो बड़ा आता है, ये छोटा आता है, लेकिन इसका जो पावर है बहुत ही अच्छा है। और इसमें जो आपको Battery बैकअप आता है ये भी बहुत अच्छा आता है। इसके बारे में मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंत में। बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का इसका कंस्ट्रक्शन है, आप देख सकते हैं, क्वालिटी वगैरह आप चेक कर सकते हैं। तो चेन जो है इस प्रकार से बैठेगा, कटिंग साइड जो है वो यहाँ पे होना चाहिए। अगर आप ऊपर से देखते हैं तो कटिंग साइड जो है पीछे होना चाहिए। तो लगाने का बहुत आसान है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइड के ऊपर मैंने इसको रख दिया, तो यहाँ पे हमने इसके ऊपर रख दिया। ये जो गार्ड है इसको हम थोड़ा सा पीछे खींच लेंगे और एक हाथ में, और इस स्प्रॉकेट के ऊपर जो है हमने इसको यहाँ पे सेट कर दिया।
तो ये जो चेन का टेंशनर है इसके ऊपर हम सेट करेंगे, इसको बिठाएंगे पहले। तो बिठाने के बाद जो है हम इसका एडजस्टमेंट वगैरह करेंगे कि हमको टाइट चाहिए चेन या लूज चाहिए, वो सब हम बाद में करेंगे, इस स्टेज में नहीं करेंगे। इस स्टेज में से हम इसके ऊपर सिर्फ बिठाएंगे। बिठाने के बाद हमने इसका ढक्कन डालना है। ऊपर काम करते हैं, चेन के ऊपर उंगली रखते हैं तो बटन जो है यहाँ पे लॉक पोजीशन पे होना चाहिए, बटन काम नहीं करना चाहिए, नहीं तो Battery को निकालना है आपको, क्योंकि गलती हो सकती है। और ये जो इसका जो दांत है ये बहुत ही शार्प होते हैं। तो, तो रखने के बाद जो है हम इसको थोड़ा सा हाथ में मूव करेंगे, ये चेक करेंगे कि हार्ड है कि लूज़ है। और दोस्तों ऐसा हमको दिख रहा है कि इसका जो स्लैकनेस है ये बहुत ही ज़्यादा हो गया, तो हमको इसको थोड़ा सा कसना है। तो यहाँ पे एक Screwdriver आप डालेंगे और इसको आप धीरे से कसेंगे। और चेन को जो है आपको बहुत ही ज़्यादा टाइट नहीं करना है, इत-, आपको जो है इतना सारा आपको प्ले इस चेन में रखना है। हम जो है यहाँ पे धीरे से जो है ऑयलिंग करने वाले इस चेन को। तो दोस्तों ये अगर ख़त्म होता है तो आप इसके बदले डब्ल्यू डी फोर्टी को इस्तेमाल कर सकते हैं। पेड़ जो है अभी गिर रहा है।
और दोस्तों आपने देख लिया कि ये machine जो है किस प्रकार से काम करता है। तो इस वीडियो को अंत करने से पहले मैं इस machine का प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। ये जो machine है ये आपको आपके लोकल मार्केट में मिल जाता है साढ़े चार हज़ार के रेंज में। और अगर आपके एरिया में ये पर्टिकुलर machine नहीं मिलता है तो आप क्या कर सकते हैं, आपके एरिया में जो लोग डीलर्स होते हैं जो कि Golden Bullet के ब्रांड्स वगैरह बेचते हैं उनसे आप इस machine को मंगवा सकते हैं। और दोस्तों अगर आप ये नहीं जानते कि आपके लोकल एरिया में Golden Bullet के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो कौन बेचते हैं, तो अगर आपको वो जानना है तो आप एक काम कर सकते हैं, आपके ईमेल आईडी से care@bullet.co.in को आप मेल कर सकते हैं। वहाँ पे आपको आपका नाम और नंबर और आपको पिन कोड डालना है।
तब जो है लोकल जो डीलर्स होते हैं वो आपको खुद कांटेक्ट करेंगे। और दोस्तों ये जो Battery है ये आपको सिंगल चार्ज में 20 मिनट तो चलता ही है। अभी मैंने अभी आपके सामने लगभग 15 मिनट से ऊपर हम इस machine को चला चुके हैं। मोटर जो है ये उतना गर्म नहीं हुआ है और ये जो Battery है ये डेढ़ एम्पियर की है, उसके हिसाब से जो है ये आपको 20 मिनट तो चलता ही है। और दोस्तों इस machine के लिए एक और एक अटैचमेंट आता है जो कि इसका जो लेंथ होता है उसको बढ़ाता है। ये जो machine है जितना आपका हाथ का लेंथ होता है उसी में आप इसको कटिंग कर सकते हैं। अगर आपको और भी लंबा लेंथ चाहिए होता है तो आप उस अटैचमेंट को ले सकते हैं। फिलहाल के लिए जो अटैचमेंट है भारत में नहीं मिल रहा होगा शायद, इन फ्यूचर में जो है वो जल्दी मिल जाएगा। वो अटैचमेंट कैसे काम करता है दोस्तों, यहाँ पे एक मैं आपको वीडियो चला के दिखा रहा हूँ, यहाँ पे साइड पे आप देख सकते हैं। तो machine जो है उस पाइप के ऊपर के हिस्से में हम लगाते हैं और ये जो Battery है उस पाइप के नीचे के हिस्से में लगा देते हैं। ट्रिगर जो है वो नीचे ही रहता है। और फाइनली जो है मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूँ दोस्तों, ये आपको साढ़े चार हज़ार में बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। इसमें आपको दो दो बैटरियाँ मिलती है चार्जर के साथ। ये जो मोटर है इनकेस ख़राब भी होता है तो आप इस मोटर को रिप्लेस कर सकते हैं। और ये जो गाइड है फ़िलहाल के लिए शायद नहीं मिल रहा होगा, लेकिन ये जो गाइड है वो आपको जल्दी मिल जाएगा। चेन जो है आपको मिल जाता है। ये चार इंच का चेन बताएंगे तो आपको ये चेन मिल जाता है। ये 28 लिंक वाला चार इंच का वन फोर्थ यानी कि क्वार्टर इंच का पिच वाला चेन होता है। तो दोस्तों अगर आपको छोटे मोटे पौधे वगैरह कटिंग करने हैं तो आप इस machine को ले सकते हैं। अगर आपके एरिया में बड़े पेड़ होते हैं तो आप इस machine को ना लें, तो आप इन इसके बदले जो है आप पेट्रोल का चेनसॉ ले सकते हैं। इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसका मैं लिंक आपको एंड में दे दूंगा, वो भी Golden Bullet कंपनी का ही है। तो इस machine में जो है आप ओवरऑल जो है एक लगभग छः इंच तक का एक पेड़ को आप कटिंग कर सकते हैं। मतलब आप सिंगल पास में तो कटिंग नहीं करेंगे, सिंगल पास में सिर्फ आप चार इंच तक का ही मटेरियल को आप कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो हाइट है ये यहाँ से यहाँ तक ये सिर्फ चार इंच ही है। और दोस्तों आपने ऑलरेडी देख ही लिया, ये जो machine है ये बिल्कुल आवाज़ नहीं करता है, बहुत ही स्मूथ चलता है, मोटर भी बहुत साइलेंट है। और दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको इस machine के बारे में कोई भी डाउट है तो आप मुझको पूछ सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई देता हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को एक लाइक दें। अगर आपको मेरा चैनल पसंद है तो आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप आपका ख्याल रखें। Thank you, have a great day, bye.